हाई स्टुडेंट हमारा आज का जो टापिक है वो है सैचस लिंकेज इन ड्रोसोफिला स्टुडेंट हम ड्रोसोफिला मलैनोगैस्टरस जिसको हम ف्रूट फ्लाई भी कहते हैं उसके अंदर हम पढ़ेगे सैक्स लिंकेज को उसके अंदर एक साइन्टिस्ट था 1911 में टी-एच मारगन ने इस पर डिफरेंट एक्सपारिमेंट किये ठेक है और आज मैं आपको ये बताऊंगा कि टी-एच मारगन ने कौन-कौन से एक्सपारिमेंट किये उसको result क्या मिले और उन result के बाद उसने analyze क्या किया लेकिन पहली बात ये है कि आपको ये मैं बताऊं कि उसने ड्रोसोफिला मिलैनोगैस्टरस को ही क्यों select किया उसकी preference में ड्रोसोफिला मिलैनोगैस्टरस क्यों है समझा रही है तो हमारे पास सबसे पहले जो है कुछ points है सबसे पहले है जी spacious cages and mashed banana स्टुरिंट बात इस तरह है कि कोई भी scientist है न उसने अगर काम करना है तो उसके लिए उन animals को या उन plant को select करेगा जो बहुत जल्दी grow भी कर जाएं और एक छोटे से area पे cultureble हो छोटे से area पे वो grow हो सकें easily जो है वो cultivate हो सकते हो plants के अंदर हम बताते हैं जब भी हम कोई भी plant को select करते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि हम उनको select करें जो easily grow हो जाते हैं laboratory के अंदर वो grow हो जाएं उनके लिए हमें कोई बड़े field की जूरूरत ना हो उनके लिए हमें कोई जय्द की जगा है वो required ना हो तो सबसे पहली बात है कि इसके लिए हमें कोई कुशादा पिंजरे केज कोई बड़े बड़े पिंजरों की जरूरत नहीं है मतलब आप छोटे से जार मार मैलेड्स मरबा जो होता है जिसके अंदर वो जार के अंदर डाला होता है जैम वगरा जो है इतना सा जार हो आपके पास जार का जो अपर लिड है डकन है उसमे चोटे सुरा करें उसके अंदर आप बनाना मार्श्ट बनाना जो है जब व उसके अंदर आप रखेंगे तो वहां पे आपको पता है कि वहां पे यीस्ट गरो करेगी और येस्ट के नतीजे में वहां पे ड्रोसोफिला मिलानोगैस्ट्रस एजीली कल्चरेबल हैं और वहां पे येस्ट को खुराक के तोर पे यूस करेंगे और पहला पॉइंट ये है कि ना तो आपको इसके लिए कुछ बड़े पिंजरों की जरूरत है और उसके साथ जो है एजीली आपके पास ये मार्श्ट बनाना जो है गले सड़े जो केले हैं उनके ओपर जो एजीली ग्रो कर सकती है पहला पॉइंट समझागी है उसके बाद स्टूडेंट जो दूसरा पॉइंट है वो है डाइमार्फिजम बात ये है जब भी अब किसी भी एनमल्स को स्टूडी करते है ना तो एनमल्स को स्टूडी करने के दुरान आपने ये देखने है कि आप मेल और फीमेल को शकल से पहचान सके him let's pause हमारे पास पिजन है कबूतर अब वो जो पिजन मेल और फीमेल है आम इनसां उसको इतनी दिल्दी जो है वो इडंटिफाइ नहीं कर पाता कि इसमें से मेल कौन सा है और फीमेल कौन सी है ठीक है वो जो प्यूर जो हंटर हैं शकारी हैं उनको तो पता है कि जी ये मेल है ये फीमेल है वो भी बड़ी डीप उनके बारे में सर्च करने के बाद बहुत जड़ा उनके साथ इटैच होने के बार फिर वो बता पाते हैं लेकिन शकल को दूर से देखने से आम इनसान नहीं बता पाता कि ये मेल है ये फीमेल ह इसी तरह हमारे पास और बेशमार ऐसे बर्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड्ड् इसकी जो लाइनो गास्टरे ना, इसकी जो मॉर्फलाजी यह ना, ना ही ठीमथेजम, डिखने में आप आराम से बता सकते हैं कि यह मिल है और यह फीमेल है, जैसा कि मैंने यहांपे दो वर्रोसो फिला म्लैनोगास्टरे सबनाए हूए हैं, अगर आप Drosophila Melanogasteris के यह जो Legs एंस को देखे तो यहां पे ना Combs मजूद है कंगी की तरह का structure है इस कंगी की तरह के structure को हम बोलते हैं Sex Combs क्या कहते हैं? Sex Combs ठीक है जी? इसी तरह यह जो male है यह पीछे से ऐसे इसकी abdomen जो है यह ऐसे round होगी यह जो female है एक तो इसकी ओपर Sex Combs नहीं है दूसरे नमबर पे इसकी जो end है यहां से यह ज़रा थोड़ा सा pointed होगा ऐसे point सा बना होगा, वो pointed सा होगा ठीक है जी? तो बताने का यह मकसद है कि आप इसकी शेकल को देखके आप physical appearance को देखके यह बता पाते हैं कि यह male है और यह क्या है? female तो इसके बाद student अगला point जो है वो यह है generation time जैसा कि अगर मैं आपको एक plant के example देता हूँ जी आपना एक plant को select करें और आपने उसके seed को sowing करने, बोने, बोने के बाद जब वो बड़ा होगा तो फिर उस पे जब seed लगेंगे फिर उनकी study करनी है अब मुझे यह बताएं कि आप कौन सा plant select करेंगे जो दो साल बाद seed देता है या वो select करेंगे जो 15-20 एक माँ के बाद seed देदेगा आप वो select करेंगे जिसका generation time बहुत छोटा होगा जो बड़ी जल्दी जो है अपना life cycle complete करता है जो बड़ी जल्दी जो है seed की production करता है same animals के case में भी ऐसे ही है हमारे पास जब भी आप generation time को देखें एक generation पैदा हुई two week के बाद वो दुबारा आगे बचे पैदा करना start कर देती है आपको result बड़ी जल्दी मिलते है उनकी products चेक करने के लिए बहुत जल्दी मैयसर होती है कि ये वालदेन ऐसे हैं बचे कैसे होंगे वो उनका करास फिर आगे बचे कैसे होंगे तो ये बड़ी जल्दी आप इनको चेक कर पाते हैं ठीक है student जो है genetics की study के लिए ये perfectly species है मैं बार बार आपको बताया कि हमने drosophila melanogasteris को select किया एक तो ये भी बताते हैं कि इसके अंदर x-y system होता है sex का लेकिन बाद में हमने पढ़ा था कि x-x chromosome, artosome ratio भी हमने पढ़ी थी लेकिन यहां में ये बड़ा interesting सा point है कि हमारे पास जो है आप इसको जब study करते हैं तो ये genetically perfect है student इसके कुछ points है कैसे perfect पहले नंबर पर ये है कि इसमें जो T.H. Morgan 1911 में जो उसने इस पे research start की थी थी न उसने क्या किया था जब drosophila melanogasteris को लिया तो इनके 85 trait को study किया कितने trait 85 और वो सारे के सारे के दूसरे से contrasting थे समझा रही है contrasting होते है opposite एक की eye जो है वो white है तो दूसरे की black एक की abdomen round है तो दूसरे की pointed एक का color इस तरह कहा है तो दूसरे इस तरह एक के जो है वो wings इस तरह कहा है तो दूसरे ये opposite trait जो होते है इसको contrasting trait तो एक तो ये है कि इन में contrasting trait बड़ी जल्दी मिले और visible है 100% कि ये इस तरह का है तो दूसरा बिलकुल इसके opposite है 85 contrasting trait की study की और उसके बाद जो है कि जब इसके larvae बनते है ना उन larvae की dissection करके आप उनके अंदर क्रोमोसोम की study अराम से खर सकते हैं मतलब कि वो हमारे पास एक material है आप larvae state पे क्योंकि larvae state आपको पता ये है कि जब भी ये insects है एग एग के बाद जो है pupa और pupa के बाद larvae बनता है तो larvae एक ऐसी state है जिसमें बहुत से के अंदर system functional होते हैं और कुछ system जो है non functional है तो इसमें student क्या होता है कि आप उसकी dissection करते हैं और उसको easily study कर सकते हैं microscope में या और different high power magnified microscope जो होती हैं उसके बाद एक चीज और है कि इसके अंदर कुछ ऐसे glands हैं जिस तरह salivary glands student जो salivary glands है उसके अंदर कुछ joint chromosomes होते हैं अब ये joint chromosome कौन से हैं ऐसे chromosome जिसमें maximum gene functional हूँ मैं बताता हूँ आपको बता है आपके पूरी body एक zygore से मिलके बनी है अब zygore देखें zygore से मिलके बनी लेकिन zygore से कुछ skin cell बन गे कुछ eye cell बन गे कुछ bone cell बन गे अब मेरी बाद को सुनना है जो bone के cell हैं उनके अंदर जो chromosome है उसमें bone वाले gene जैदा active है बाकी जो है वो switch off होगे इस तरह skin की के इसमें skin वाले cell बनाने वाले gene जैदा active है क्योंकि यहाँ पर जो cell है उस cell के अंदर chromosome के अंदर bone वाला gene भी तो मौझूद है लेकिन यहाँ पर bone की formation क्यों नहीं कर रहा क्योंकि यहाँ पर switch off है वो अपनी position पर जाकर switch on वहाँ वाले cell में है ऐसे ही जो हमारे पास salivary glands है इसमें maximum जो chromosome के ओपर gene है वो active होते हैं और उसको हम बैलते हैं giant chromosome जिस तरह हम polyteen की example बताते हैं ठेक है तो ऐसे student जो है और last पे एक point है कि जो drosophila melanogastris है ना second year में जो हमारा एक chapter है bio technology इसके बाद आएगा जल्द ही इंशाल्ला इसके बाद बला bio technology के अंदर जब हम पढ़ाते हैं बच्चे को तो उसमें एक topic है जिसको human genome project कहते है human genome project के दो goal है दो काम है एक तो यह है कि इंसान के अंदर जितने भी chromosome है उनके अंदर gene की position को identify करना कि gene chromosome पे कहां पे बाद जाता है दूसरा gene का sequence find करना कि gene के अंदर nucleotide का sequence क्या है तो उसी genome project का ये भी part है drosophila melanogastris क्योंकि इसके अंदर भी sex by system था तो इस वज़ा से इसको भी उसका part बनाया तो मैंने फिर आपको sex linkage in drosophila में कितने point बता दिये पांच ठीक है जी तो इन पांच point की वज़ा से जो है हम discuss करते हैं कि इसको drosophila melanogastris को तो फिर आपको पता चल गया कि हमने इसको क्यों select किया है drosophila melanogastris को तो student फिर न इसको मैं आगे next cross करवाना है और cross करवा के बाकी के result आपको next lecture में मिलेंगे अभी मैं अपना lecture यहां पे wind up करता हूँ क्योंकि ये बज़ाद अलादा से भी question आप से पूछा जा सकता है कि why TH Morgan select drosophila melanogastris has compared to any other organisms तो आपने ये आपने जो है points को explain करना है तो student आज हम अपने lecture को यहां पे wind up करते हैं आज के लिए